हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं? सो बच्चों, आप जान रहे हैं कि कंटिन्यू POLITY क्लास आपके सामने मैं लेकर के आ रहा हूं और मेनली अभी Fundamental rights की हम बात कर रहे हैं, यानी मूल अधिकारों की बात कर रहे हैं। तो देखिएगा, मूल अधिकारों को लेकर के जो मैंने अभी तक चर्चा आपसे करी है, तो सबसे पहली वीडियो में तो मैंने बताया था कि जो Fundamental rights हैं उनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है, यानी क्या-क्या उनकी विशेषताएं हैं, उस पर हम बात कर चुके थे। उसके बाद में फिर मैंने बात करी थी अगली वीडियो में समानता के अधिकार के बारे में। उसके बाद फिर मैंने बात करी थी स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में, जो नेक्स्ट वीडियो थी इससे पहली वाली। और आज मुझे बात करनी है मेनली शोषण के विरुद्ध अधिकार की, धार्मिक स्वतंत्रता की और आपका अल्पसंख्यक, जो अल्पसंख्यकों से संबंधित संरक्षण है हमारे संविधान में, जो मौलिक अधिकारों में अल्पसंख्यकों से जुड़ा हुआ जो प्रावधान है, उसके बारे में चर्चा करनी है। और फिर अंतिम वीडियो में मेनली हम Article 31 को, Article 32 को हम देखेंगे और इस तरीके से ये पूरी का पूरा जो है वो Fundamental rights का जो पार्ट है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, भाग 3 कंप्लीट हो जाएगा। खैर, तो ये दो कंप्लीट हो चुके हैं और मैंने फिर से कहा है कि देखिए बच्चे वीडियो तो देखते हैं लेकिन देखने के बाद ये नहीं बताते फीडबैक में कि सर कैसा चल रहा है कैसा नहीं, ज़्यादा डीप तो वीडियो नहीं हो जा रही है। मेनली कोई ऐसा तो नहीं है कि हाँ कोई चीज़ ऐसी है जो समझ में नहीं आ पाती, तो आप एक बार ज़रूर बताइएगा उस चीज़ को लेकर के। और दूसरी बात आ, देखिएगा, मैंने लॉकडाउन के दौरान पहले जो है वो ज्योग्राफी को पढ़ाया था और ज्योग्राफी की मेरे पास वीडियो पड़ी हुई थी, तो मैंने जो है वो आपके चैनल पर ज्योग्राफी की सभी वीडियो जो है वो अपलोड कर दी है। Mainly article sorry chapter first chapter कह रहा हूँ मैं आपका, हाँ चैप्टर फर्स्ट से लेकर के और मुझे लगता है पूरे जियोमॉर्फोलॉजी का जो लास्ट है आपका नदियों द्वारा बनने वाली स्थलाकृति, वहाँ तक पूरी की पूरी ज्योग्राफी, कंप्लीट ज्योग्राफी के लेक्चर जो है मैंने चैनल पे डाल दिए हैं, आप देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने world geography with KKCHAUHAN के नाम से, आप वहाँ पर अपनी वर्ल्ड ज्योग्राफी भी कंप्लीट कर सकते हैं। उससे आगे की जो क्लासेस हैं वो मैं जल्दी ही आपको प्रोवाइड कराऊंगा। खैर, आज हमें बात करनी है शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में। सबसे पहले देखिए, समानता के अधिकार जो है वो Article 14 से लेकर के Article 18 तक हैं। उसके बाद में स्वतंत्रता से संबंधित अधिकार Article 19 से लेकर के Article 22 तक है। अब हमें बात करनी है शोषण के विरुद्ध अधिकार। देखिए, आपके संविधान में कुल मिलाकर के दो आर्टिकल ऐसे भी हैं, मेनली मूल अधिकारों वाले भाग में दो आर्टिकल ऐसे भी हैं जो एक तरीके से एक शोषण मुक्त समाज की स्थापना करने की जिम्मेदारी लेते हैं। और मेनली ये दो आर्टिकल हैं, एक है Article 23 और एक Article 24। तो क्या कहते हैं Article 23 और Article 24, इस चीज को समझिएगा। देखिए, Article 23 कुछ चीज पर रोक लगाता है। किस किस चीज पे? जैसे मानव दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार कोमा वेगार, कोमा बलात् श्रम, बलात् श्रम। अब इसका मतलब समझिएगा। Article 23 ये कहता है कि राज्य, राज्य का मतलब समझते हैं ना, आर्टिकल 12 के अनुसार राज्य की क्या परिभाषा है, तो ये कहता है। अच्छा, एक चीज और ये ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका Article 23 है ये केवल राज्य पर लागू नहीं होता, ये राज्य के साथ साथ व्यक्तियों पर भी लागू होता है, व्यक्ति पर भी लागू होता है। इसका मतलब क्या है मैं समझाता हूं अभी आपको। क्या कहता है कि राज्य जो है वो मानव दुर्व्यापार, वेगार और बलात्श्रम पर रोक लगाएगा। इसका एक एक मतलब समझिएगा। मानव दुर्व्यापार का मतलब समझते हैं। देखिए मानव दुर्व्यापार में काफी सारी चीजें आ सकती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल दास प्रथा। मानव दुर्व्यापार के अंतर्गत ही दास प्रथा की चर्चा करी जाती है। दास प्रथा एक तरीके का मानव दुर्व्यापार है। दूसरी बात, वस्तुओं की तरह अगर मनुष्य की खरीद बिक्री हो रही है, मनुष्य की खरीद बिक्री भी वो क्या है, एक तरीके का मनुष्य की खरीद बिक्री, ये भी एक मानव दुर्व्यापार है। खरीद बिक्री ये भी एक मानव दुर्व्यापार है। किसी गलत कार्य के लिए महिला या बच्चों की खरीद बिक्री, महिला या बच्चों की खरीद बिक्री, ये भी क्या है, मानव दुर्व्यापार है। तो देखिए मानव दुर्व्यापार के अंतर्गत काफी सारी चीजें आती हैं, जैसे कि मैंने आपसे एक पहले बताई आपसे दास प्रथा या मनुष्य की वस्तुओं की तरह खरीद बिक्री, खास करके महिला और बच्चों की खरीद बिक्री, ये सब मानव दुर्व्यापार के अंतर्गत आती है। तो राज्य ऐसा तो करेगा ही नहीं, लेकिन राज्य इस पर रोक भी लगाने का प्रयास करेगा। अब मैंने क्या कहा कि भाई ये व्यक्तियों पर भी लागू होता है, यानी कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं करेगा, केवल राज्य नहीं, राज्य तो नहीं ही करेगा, लेकिन कोई भी व्यक्ति, चाहे वो मैं हूं, कोई प्राइवेट व्यक्ति है, सरकारी व्यक्ति है, वो भी ऐसा नहीं करेगा। अगर कोई प्राइवेट व्यक्ति भी ऐसा काम करता है, दास प्रथा को बढ़ावा देता है या मनुष्य या महिला या बच्चों की खरीद बिक्री किसी गलत उद्देश्य के लिए करता है, तब उस पर भी राज्य जो है वो कानून बना करके रोकने का प्रयास करेगा। एक होता है वेगार। वेगार का मतलब होता है बिना पैसे के काम करवाना। जैसे पहले राजा महाराजा हुआ करते थे तो उस समय एक टैक्स हुआ करता था जिसका नाम था बिष्टी। ये ध्यान रखिएगा, पहले समय में एक टैक्स हुआ करता था जिसका नाम बिष्टी होता था। ये एक प्रकार का आ, बेगार कर था। बेगार कर का मतलब इसमें क्या किया जाता था, लोगों से फ्री में काम करवाया जाता था, वो लोग काम करते थे और उसके बदले में उन्हें कोई मेहनताना नहीं मिलता था, उन्हें कोई पैसा नहीं मिलता था। तो देखिएगा राज्य जो है वो बेगार पर भी रोक लगाएगा, अर्थात कोई व्यक्ति आ, कोई व्यक्ति या राज्य लोगों से काम करवाता है, काम करवाने के बाद में उन्हें उनका मेहनताना नहीं देता, पैसा नहीं देता, तो वो भी गलत है। तो इस परंपरा पर भी राज्य रोक लगाएगा। और अगला है बलाश्रम। बलाश्रम का मतलब है आपका बलपूर्वक काम कराना। किसी व्यक्ति की इच्छा नहीं है कोई काम करने की और उससे फिर भी जो है वो बलपूर्वक काम कराया जा रहा है, तो वो आता है बलाश्रम के अंतर्गत। तो तीनों चीजों पर राज्य रोक लगाएगा, मानव दुर्व्यापार, वेगार और बलाश्रम। लेकिन आप कहेंगे कि सर इसका कोई एक एग्जाम्पल दीजिए कि ऐसा राज्य राज्य ने ऐसा किया हो। मैं एक एग्जाम्पल देता हूं आपको, एक प्रमुख एग्जाम्पल है आपका दीना बनाम भारत संघ केस। एक्चुअली ये एक मामला है, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया। उस फैसले में ये कहा गया कि देखिए ऐसे अपराधी जो कोई बड़ा अपराध करते हैं तो उन्हें कठोर कारावास मिलता है। कठोर कारावास के तहत क्या किया जाता है, वो कारावास में तो रहते ही रहते हैं, उसके साथ साथ उनसे काम भी करवाया जाता है। काम करने का मतलब है पत्थर तोड़वाए जाते हैं, वो सब आपने मूवियों में फिल्मों में देखा होगा, चक्की चलवाई जाती है, ऐसा सब काम करवाया जाता है। तो वो एक तरीके का कठोर कारावास है। अब आप सोचिए वहां पर उनसे काम करवाया जाता है, लेकिन उनके काम के बदले में उनको कोई पैसा पहले नहीं मिलता था। तब ऐसे में ये मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट, और दीना बनाम भारत संघ केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भले ही वो व्यक्ति अपराधी है और अपराधी होने के बावजूद में उससे काम करवाया जा रहा है, लेकिन उसके काम के बदले में पैसा मिलना उसे ज़रूरी है। अगर उसे पैसा नहीं मिलता है तो ये कहीं ना कहीं Article 23 का उल्लंघन होगा। तो आप ये ध्यान में रखिएगा कि जो लोग अपराधी होते हैं, जिन्हें कारावास में डाला जाता है, कारावास में जाने के बावजूद भी जब वो काम करते हैं तो उस काम के बदले में उन्हें उनका मेहनताना मिलता है, उनको एक पैसा जो है वो मिलता है, <clears throat> जो कि Article 23 का अनुपालन करता है। तो Article 23 आपको समझ में आ गया होगा, मानव दुर्व्यापार, बेगार और बलात् श्रम पर राज्य रोक लगाएगा। और मैं फिर से कह रहा हूं, ये केवल सरकार के खिलाफ नहीं है, यानी राज्य के खिलाफ नहीं है, यानी कि केवल राज्य ही इन चीजों को रोकेगा ऐसा नहीं है। हम लोग जो है हम भी ऐसा नहीं करेंगे, यानी जो प्राइवेट व्यक्ति हैं वो भी ऐसा नहीं करेंगे। इसके बाद है Article 24। Article 24 क्या कहता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये खास करके बच्चों के संरक्षण के लिए है, ये बच्चों के संरक्षण से जुड़ा हुआ है, बच्चों के संरक्षण से जुड़ा हुआ। और ये आर्टिकल क्या कहता है, वो ये कहता है कि 14 वर्ष से कम के बच्चों को, जो 14 वर्ष से कम के बच्चे हैं, कम के 14 वर्ष से कम के बच्चों को किसी परिसंकट में कार्य में नहीं लगाया जाएगा, किसी परिसंकट में कारखाने में नहीं लगाया जाएगा या कार्य में नहीं लगाया जाएगा। परिसंकट में कार्य कैसे कैसे हो गए, जैसे कारखाने होते हैं, ठीक है, कारखाने, कारखाने हो गए, ठीक है, या फिर आप खनन का कार्य होता है, खनन के कार्य में, ठीक है, भवन निर्माण का कार्य है, होता है, भवन निर्माण, भवन निर्माण, ये जितने भी कार्य हैं ये सब कार्य परिसंकट में कार्य हैं, यानी यहाँ पर कोई ना कोई ट्रेजेडी हो जाती है और इन क्षेत्रों में काम करने वाले लोग जो है वो दुरुस्त होने चाहिए, उनके पास एक आयु होनी चाहिए, वो बालिग होने चाहिए, शारीरिक रूप से वो मजबूत होने चाहिए। लेकिन बच्चे जो है वो शारीरिक रूप से कोमल होते हैं, इसलिए वो इन क्षेत्रों में काम नहीं कर सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा कि बच्चों के संरक्षण के लिए Article 24 डाला गया, जिसमें यह कहा गया कि राज्य का यह भी दायित्व बनता है कि राज्य 14 वर्ष से कम के बच्चों को परिसंकट में कार्य करने से रोके। और ऐसा रोकने के लिए राज्य ने क्या कर रखे हैं, काफी सारे कानून बना रखे हैं और मेनली कानून है। और इस कानून के तहत राज्य तो छोड़िए, कोई प्राइवेट व्यक्ति, कोई निजी व्यक्ति भी जो है वो इस प्रकार के किसी कार्य में छोटे बच्चों से काम नहीं करवा सकता है, ये बात ध्यान रखिएगा।
तो Article 23 और Article 24, अच्छा एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये जो है ये, ये आपका एक तरीके से एब्सोल्यूट है, यानी ये जो अधिकार है ये आपका एब्सोल्यूट अधिकार है, ये अत्यांतिक अधिकार है। अत्यांतिक का मतलब जैसे हमने बोला वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तो वहां पर क्या था, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन थे, यानी कुछ मामलों में आपके पास वो अधिकार नहीं रहेगा, ठीक है, बाकी में व्यक्ति की स्वतंत्रता। लेकिन Article 23 और 24 ऐसा है कि यहां पर कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि भाई हाँ कुछ कंडीशन ऐसी है जिसमें बच्चों से काम करवाया जा सकता है, या कुछ कंडीशन ऐसी है जिसमें मानव दुर्व्यापार, बेकार या बालाश्रम जो है वो किया जा सकता है, नहीं, कोई सी भी ऐसी कंडीशन नहीं है। यानी ये आपका एक अत्यांतिक अधिकार है, ये आपसे नहीं छीना जाएगा। छीने जाने का मतलब आप शायद इस बात से समझ रहे होंगे, मैं फिर से कह रहा हूं कि इस पर कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो मुझे जहां तक उम्मीद है क्लियर हो गया होगा Article 23 और Article 24 में। इसके बाद है अगला आर्टिकल, अ, 25 से लेकर के Article अट्ठाईस, 28 तक आपको धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार मिला हुआ है। आप सोचिए ये एक बड़ा अधिकार है और भारत में तो ये अधिकार होना ही चाहिए था। भारत में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार मिला हुआ है 4 आर्टिकल में, और इनको आपको एक एक करके बड़ा अच्छे तरीके से समझने की जरूरत है। सबसे पहले मैं बात करूंगा Article 25 की। Article 25 कहता है आपका अंतःकरण की स्वतंत्रता, धर्म के मामले में अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी धर्म को लेकर के आपकी अंतरात्मा से क्या आवाज आती है वैसा करने की आपको स्वतंत्रता है। फॉर एग्जाम्पल, यानी आपका मन किसी धर्म को मानने का करता है तो आप धर्म को मानिए, न मानने का करता है तो आप उस धर्म को न माने। उस धर्म के संबंधी आचरण करने का मन करता है तो वैसा आचरण करें जैसा वो धर्म बताता है। उस धर्म का प्रचार करने का मन करता है तो आप उस धर्म का प्रचार प्रसार भी करिए। तो कुल मिलाकर के जब हम Article 25 की बात करते हैं तो Article 25 कहता है धर्म के अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी धर्म के विषय में आपके अंतरात्मा से क्या आवाज आ रही है आपको उसकी स्वतंत्रता है। अगर आपका मन किसी भी धर्म को मानने के लिए करता है, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे पारसी हो, चाहे जैनी हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, किसी भी धर्म को मानने का मन करता है आप मानिए, ठीक है। और अगर किसी भी धर्म को न मानने का मन करता है, आप नास्तिक रहना चाहते हैं तब नास्तिक रहिए, तब भी कोई समस्या नहीं है, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ दो चीजें और जुड़ी हुई हैं अंतःकरण की स्वतंत्रता में, कि अंतःकरण में अंतर्मन से आपकी आवाज आती है कि आप किसी धर्म को माने और मानने के बाद उस धर्म का अनुपालन करें, वैसा ही आप आचरण करें जैसे वो धर्म बताता है। फॉर एग्जाम्पल, हिंदू धर्म में जो चीजें बताई जाती है, मुस्लिम धर्म में बताई जाती है कि ये वेशभूषा पहननी है, रोजे रखने हैं, कलमा, ये सब चीजें बताई जाती है, तो वैसा आप कर सकते हैं, उसकी भी आपको स्वतंत्रता है। और उसके साथ साथ प्रचार प्रसार करने की भी स्वतंत्रता है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। मतलब प्रचार प्रसार भी किसी धर्म का किया जा सकता है।
आप अपने धर्म का प्रचार प्रसार करिए, आपको पूरी की पूरी स्वतंत्रता है। लेकिन यहां पर एक बात ध्यान रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में ये बात साफ कही थी कि प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता है, लेकिन किसी लालच के आधार पर, किसी दबाव के आधार पर किसी दूसरे व्यक्ति का धर्म जानबूझ करके परिवर्तित करवाना, ये किसी धर्म का प्रचार प्रसार नहीं है, बल्कि ये धर्मांतरण है। और धर्मांतरण जो है वो Article 25 के तहत प्रचार प्रसार की श्रेणी में नहीं आता। यानी कोई व्यक्ति या कोई भी धर्म से जुड़े हुए लोग पैसे देकर के या किसी बलपूर्वक तरीके से कुछ लोगों का धर्म परिवर्तित करवाते हैं, तब ये ऐसे में गलत है। क्यों वो ये लोग कहें कि भाई हम तो प्रचार प्रसार कर रहे हैं अपने धर्म का, भले ही पैसे के आधार पर कर रहे हैं। नहीं, अगर इस पैसे के आधार पर या बलपूर्वक तरीके से किसी व्यक्ति का धर्म परिवर्तित करवाया जा रहा है तो ये धर्मांतरण के अंतर्गत आएगा। धर्मांतरण मतलब धर्म परिवर्तित करवाना, और धर्मांतरण जो है वो Article 25 के तहत जो है वो एक अधिकार नहीं है, ये बात याद रखिएगा। अब दूसरी बात, एक चीज और ध्यान रखिएगा, ये तो है कि अंतःकरण की स्वतंत्रता Article 25 में है। अब यहीं पर ये तो है Article 25 एक, एक है Article 25 दो। इतना सब होने के बावजूद भी Article 25 दो क्या कहता है आपका, 25 टू क्या कहता है कि स्वतंत्रता का, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार होने के बावजूद भी, अंतःकरण की स्वतंत्रता होने के बावजूद भी राज्य को यह आधार है कि वो धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित कानून बना सकता है। यानी फिर वो कानून राज्य के पास है। अच्छा, मतलब मैं फिर से ये कह रहा हूं, तो ये धार्मिक स्वतंत्रता जो है ये आपकी एब्सोल्यूट नहीं है, ये अत्यंतिक नहीं है, इस पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं। ठीक है, ये ऐसा नहीं है कि इसे नहीं छीना जा सकता, इसे छीना जा सकता है। ठीक है, हो सकता है कि आज आप तिलक लगा करके घूम रहे हैं, कल को ऐसा रूल आ जाए, कल को ऐसी जो है वो राज्य ऐसा कानून बना दे कि नहीं भाई कोई व्यक्ति ऐसा धारण ये नहीं करेगा या टीका लगा करके नहीं घूमेगा, ऐसा में भी किया जा सकता है। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जो ये धार्मिक स्वतंत्रता है इस पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जो है वो तीन आधारों पर लगाए जा सकते हैं, यानी लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य। इन तीनों मतलब को समझिएगा। यदि आपके धर्म की स्वतंत्रता लॉ एंड ऑर्डर के लिए खतरनाक है, लोक व्यवस्था के लिए खतरनाक है, एक एग्जाम्पल बताता हूं। मान लीजिए आपको रामनवमी का जुलूस निकालना है, ठीक है, और कहीं से जो है वो मुस्लिम समुदाय का भी कोई जलसा निकलना है। अब ऐसे में लगता है प्रशासन को कि भाई क्या हो सकता है, झगड़े होने की संभावना है, झगड़े हो सकते हैं, लोक व्यवस्था जो है वो बिगड़ सकती है। तो इस कंडीशन पे ऐसे जल्लूस और जलसे पर सरकार रोक लगा सकती है। और अगर सरकार ऐसे जलसे और जल्लूस पर रोक लगाती है तो आप ये नहीं कह पाएंगे कि हमारा मौलिक अधिकार हमसे छिन गया। वो मौलिक अधिकार नहीं छिना, क्योंकि लोक व्यवस्था के आधार पर रोक लगाई जा सकती है धार्मिक स्वतंत्रता पर। सदाचार के आधार पर रोक लगाई जा सकती है। जैसे मैं आपको एक एक मामला बताता हूं कि पहले लोग क्या करते थे, जो लोग होते थे धार्मिक हिंदू धर्म में जो तांत्रिक वगैरह होते थे तो वो जुलूस निकालते थे, इस कपाल को लेकर के, मतलब कपाल या हड्डियों को लेकर के और तांडव करते हुए जो है वो जल्लूस निकालते थे। कहीं ना कहीं इस व्यवस्था को सदाचार के खिलाफ माना गया, क्योंकि कुछ लोग इन चीज़ों से डरते थे, ईर्ष्या करते थे और इसे वो सदाचार नहीं मानते थे कि भाई मरे हुए लोगों के अस्थि पंजरों से लोग खेल रहे हैं, तो ये सदाचार के अनुकूल नहीं माना जाता था। जिसके कारण से क्या हुआ, इस चीज़ पर रोक लगा दी गई कि हाँ भाई इस तरीके से कंकाल वगैरह को लेकर के और तांडव करते हुए जल्लूस निकालना वो सब क्या है, वो गलत है, उस पर रोक लगा दी गई एक ऑर्डर के द्वारा। तो सदाचार के विरुद्ध भी अगर कोई ऐसी धार्मिक स्वतंत्रता है उस पर भी रोक लगाई जा सकती है। स्वास्थ्य के खिलाफ भी, यानी आप धर्म के आधार पर अपने स्वास्थ्य के साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल कोई व्यक्ति ये बोले कि भाई मैं हिंदू धर्म को मानता हूं और मुझे माता काली माँ को जो है मुझे वो अपना जो है वो आ, सिर देना है, सिर का मतलब है मुझे अपना मुंड जो है वो उनके पैरों में चढ़ाना है, इसलिए मैं अपना गला जो है वो काटना चाहता हूँ। कर ले वो एक अलग की बात है, लेकिन वो ऐसा लोगों को बता करके ऐसा करना चाहेगा तो ये ध्यान रखिएगा वहां पर ये उसका अधिकार नहीं है, वो धार्मिक स्वतंत्रता के तहत ऐसा नहीं कर सकता। उस पर आईपीसी धारा 309 लग जाएगी, 309 जो आत्महत्या, वो एक तरीके की आत्महत्या की कैटेगरी में आएगा। तो धर्म के आधार पर आप ऐसे नहीं है कि आप अपने शरीर के साथ काया कलेश करें या फिर आप इसके आधार पर अपने आ, अपनी जान ले लें, ऐसा आप नहीं कर सकते। और मैं आपसे बता दूं, इसी आधार पर जैनी लोग जो थे उनकी एक प्रमुख परंपरा थी जिसका नाम था संथारा। संथारा एक संथारा एक जैनी परंपरा थी और इसके तहत क्या करते थे जैनी लोग, भोजन को त्याग देते थे और भोजन को त्यागने के बाद में वो अपने प्राणों को जो है वो त्यागते थे। लेकिन कोर्ट ने इस पर रोक लगाई और क्या कहा कि भले ही आपको संविधान में धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है, लेकिन स्वास्थ्य के आधार पर इस स्वतंत्रता पर रोक लगाई जा सकती है। तो इसी के कारण से संथारा जैसी एक प्रणाली पर, एक परंपरा पर जो है वो क्या लगा दी गई थी, कोर्ट के द्वारा रोक लगा दी गई थी। तो फिर से कह रहा हूं, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के आधार पर रोक लगाई जा सकती है। अब मैंने क्या कहा, एक बड़ी बात कि 25 एक एक और तो ये कह रहा है कि आपको अंतःकरण की स्वतंत्रता है, आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं, प्रचार प्रसार कर सकते हैं, उसके अनुसार आचरण कर सकते हैं। लेकिन यहीं पर 25 टू क्या कह रहा है कि इसके संबंध में राज्य कानून बना सकता है कि आप कैसे क्या करना है कैसे नहीं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, 25 दो में ही यह कहा गया कि जो हिंदू हैं वो हिंदू लोगों के जितने भी धार्मिक संस्थान हैं वो सब अन्य वर्गों के लिए, अन्य हिंदू धर्म के वर्गों के लिए खुले रहेंगे। यानी जो हिंदू धर्म से जुड़े मंदिर या धार्मिक संस्थान हैं वो अन्य हिंदू धर्म से संबंधित वर्गों के लिए खुले रहेंगे। यानी हिंदू वर्ग में कौन-कौन से वर्ग शामिल हैं, इसी में शामिल है बौद्ध, इसी में शामिल है जैन और इसी में शामिल है सिख। तो ये ध्यान रखिएगा, जितने भी धार्मिक संस्थान हैं हिंदुओं के, वो सब बौद्ध, जैन और सिख लोगों के लिए क्या रहेंगे, ओपन रहेंगे, खुले रहेंगे। ये जो है वो ये भी आर्टिकल 25 दो में ही है। कानून बना करके राज्य ऐसा कुछ भी कर सकता है। और मैं आपको एक चीज और बता दूं, देखिए सड़क पर हथियार लेकर के चलना मना है, वो एक क्राइम है, आप हथियार बिना लाइसेंस के लेकर नहीं चल सकते। लेकिन फिर भी पंजाबी लोग जो है वो कृपाण लेकर के चलते हैं। ये भी किसके तहत चलते हैं, आर्टिकल पच्चीस दो के तहत। आर्टिकल 25 टू में ही पंजाबी लोगों को कृपाण चलने का, कृपाण लेकर के चलने का अधिकार मिला है, क्योंकि कृपाण मेनली उनकी एक धार्मिक आस्था का विषय है, वो उसे धार्मिक आधार पर लेकर के चल सकते हैं, लेकिन उसका प्रयोग वो किसी को मारने वगैरह के लिए नहीं कर सकते। और इसलिए आपने देखा होगा कि वो उसे खुले में लेकर के नहीं घूमते, वो वस्त्रों के अंदर ही रहता है। तो ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि सिखों के लिए कृपाण की स्वतंत्रता किस आर्टिकल के तहत है, आर्टिकल 25 टू के तहत। बौद्ध, जैन और सिख लोगों के लिए हिंदू धार्मिक संस्थान खुले रहेंगे, ये किस आर्टिकल के तहत है, आर्टिकल 25 टू के तहत है। और अंतःकरण की स्वतंत्रता आर्टिकल 25 फर्स्ट में है। तो कुल मिलाकर के ये एक आर्टिकल था आपका आर्टिकल 25। अब हम चलते हैं आर्टिकल 26 पे, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। क्या है आर्टिकल 26? ये कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता। पहली बात तो ध्यान रखिए, ये जो अधिकार है ये किसी व्यक्ति के लिए नहीं है, बल्कि ये किसके लिए है, ये है व्यक्तियों के समूह के लिए, व्यक्तियों के समूह के लिए, समूह के लिए। ये व्यक्तियों के समूह के लिए ये अधिकार है, ये किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं है। इस बात को समझिएगा आप। है क्या मामला? मामला ये है कि देखिए, हो सकता है कि किसी एक धर्म को मानने वाले काफी सारे व्यक्ति एक साथ आकर के मिल जाए। तो ऐसे किसी धर्म को मानने वाले व्यक्ति अगर आपस में आकर के मिल सकते हैं, तो मिलने के बाद में वो किसी भी प्रकार की क्या बना सकते हैं, एक प्रकार की धार्मिक संस्था बना सकते हैं, धार्मिक संस्था बना सकते हैं, किसी प्रकार की चैरिटी बना सकते हैं, चैरिटी बना सकते हैं, संस्था या चैरिटी बना सकते हैं। मान लीजिए कोई चैरिटी बना लिया उन्होंने, ठीक है, आ, या कोई भी एक संस्था बना ली, कोई भी एक ट्रस्ट बना ली, कुछ व्यक्तियों ने बना ली। फिर अब इस ट्रस्ट को बहुत सारे अधिकार है, जैसे ये ट्रस्ट क्या कर सकती है, ये ट्रस्ट जो है ये चल या अचल संपत्ति, अचल संपत्ति का स्वामित्व रख सकती है, स्वामित्व रख सकती है, रख सकती है। अभी हम समझाऊँगा मैं आपको। दूसरी बात, यही संस्था या चैरिटी क्या कर सकती है, यही धर्म के प्रसार के लिए, प्रसार के लिए ठीक है, मंदिर निर्माण का कार्य, मंदिर निर्माण का कार्य करना चाहे वो भी कर सकती है, जल्लूस निकालना चाहे वो भी कर सकती है, या मुस्लिम लोग हैं जलसा निकालना चाहें वो भी कर सकते हैं। अब मेरी बात को समझिएगा, मैं आपसे क्या कह रहा हूं। आर्टिकल 26 कहता है कि धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता, लेकिन यह वास्तविकता में किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं है, यह व्यक्तियों के समूह के लिए है। व्यक्तियों के समूह का मतलब, अब मैं एक एग्जाम्पल को देकर के बना दूं। मान लो हिंदू धर्म से जुड़े हुए कुछ लोगों ने क्या करा, एक चैरिटी बना ली, एक ट्रस्ट बना ली। ट्रस्ट में मान ली 20-25 लोग हो गए, उन्होंने ट्रस्ट बना ली और इन सब लोगों ने, इसमें लोगों ने अपना दान पैसा देना शुरू कर दिया। अब इन्होंने पैसा जो इसमें ट्रस्ट में आ रहा है, मान लीजिए इन्होंने एक ट्रस्ट का नाम से बना लिया, शिव मंदिर ट्रस्ट बना दिया, शिव मंदिर ट्रस्ट। इसमें लोगों ने पैसा डालना शुरू कर दिया, इनके पास पैसा हो गया 1-2 करोड़, तो ये कहीं पर जमीन ले सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई संपत्ति ले सकते हैं, चल हो या अचल हो, वहां पे इन्होंने संपत्ति ले ली। लेने के बाद में ये वहां पर मंदिर का निर्माण कर सकते हैं। मंदिर निर्माण के बाद वहां पर मासिक या वार्षिक रूप से किसी प्रकार का जल्लूस निकाल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो ये जितनी भी इस धर्म से जुड़ी हुई जितना भी प्रबंधन है वो सब स्वतंत्रता कहां से मिली है, वो मिली है आर्टिकल 26 से। फॉर एग्जाम्पल आपको मैं बताऊं, जैसे राम मंदिर ट्रस्ट है तो वो काम कर रहा है, तो ये जो स्वतंत्रता मिली हुई है, बहुत मंदिरों की ट्रस्ट होती है, बहुत सी ऐसी ट्रस्ट है जो धार्मिक रूप से काम करते हैं। जैसे अभी जो लोग यहाँ के हैं ठाकुर द्वारा के, तो उन्होंने सुना होगा कि रामनगर में हनुमान मंदिर है, ठीक है, हनुमान धाम के नाम से आपने सुना होगा। तो वहाँ पर जो छोई के पास है हनुमान धाम, तो वहाँ पर क्या है, वो हनुमान धाम की एक ट्रस्ट बनी हुई है। वो ट्रस्ट क्या कर रही है, मंदिर निर्माण का कार्य करवा रही है और बहुत सारे कार्य करवा रही है, ठीक है। तो ये सब स्वतंत्रता जो है वो किस आर्टिकल के तहत मिली हुई है, आर्टिकल 26 के तहत। लेकिन आप कहें चलिए ठीक है, ये बात तो समझ गए व्यक्तियों के समूह के लिए है, लेकिन अगर संसद, अगर संसद किसी संस्था को बनाए, चलिए ये तो लोगों ने आपस में मिलकर के कोई चैरिटी बना ली, कोई संस्था बना ली, लेकिन अगर संसद किसी संस्था को बनाए तो क्या वो संस्था भी ऐसा कर सकती है? आप कहेंगे बात समझ में नहीं आई, मैं एग्जांपल देता हूं। संसद ने एक संस्था बनाई और वो थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, आपने नाम सुना होगा, वो भी भाई संसद के द्वारा बनाई गई, संसद के अधिनियम से बनाई गई। तो वो क्या है, वो एक तरीके की संस्था है। तो क्या वो संस्था भी, भलाई मैं क्या तक, कह सकता हूं मुस्लिम लोगों के लिए बनाई गई, क्या वो ऐसा कर सकते हैं? यानी मस्जिद निर्माण का कार्य है और जलसा निकालना, वो सब, वो सब ये कार्य नहीं कर सकते। केवल यदि निजी व्यक्तियों के द्वारा कोई इस प्रकार की चैरिटी या संस्था बनाई जाती है तो वही ये सब काम कर सकती है। संसद के द्वारा इस प्रकार की कोई चैरिटी या ट्रस्ट या कुछ बनाया जाता है तो वो ऐसा कार्य नहीं कर सकती। तो मुझे जहां तक लगता है आर्टिकल 26 आपको समझ में आ गया होगा। तुरंत याद आना चाहिए आर्टिकल 26 में ट्रस्ट और चैरिटी ध्यान, ध्यान, ध्यान आना चाहिए आपको, सॉरी।
अगला है Article 27, बड़ा आसान है, कर संदाय में छूट। इसका मतलब क्या है भैया? इसका मतलब यह है कि जो सरकार है वो आप पर कोई भी ऐसा कर नहीं लगाएगी, कोई भी ऐसा कर नहीं लगाएगी जिस कर का प्रयोग किसी विशेष धर्म के लिए किया जाए, विशेष धर्म के उत्थान के लिए किया जाए, ऐसा कोई भी टैक्स यानी कर आप लोगों पे नहीं लगाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, भले ही लोग बोल सकते हैं प्रेजेंट टाइम में कि भाई इस समय भाजपा है, हिंदूवादी है, ठीक है, और राम मंदिर बन रहा है, ये हो रहा है, लेकिन इस आधार पे अभी प्रेजेंट में सरकार कोई ऐसा टैक्स नहीं लगा सकती कि भैया ठीक है ये हम एक नया टैक्स लगा रहे हैं, राम मंदिर टैक्स लगा दिया। हर व्यक्ति को अपनी इनकम का दो दो परसेंट देना है और उस पैसे को राम मंदिर में लगाया जाएगा, ऐसा सरकार नहीं कर सकती, क्योंकि Article 27 में कहा गया है कि कर संदाय से छूट, यानी हमारी सरकार, राज्य सरकार का मतलब यहां पर किससे है, राज्य से है, राज्य कोई ऐसा कर नहीं लगाएगा जिसका प्रयोग किसी विशेष धर्म के उत्थान के लिए किया जाए। अब देखिए, एक शब्द होता है वो होता है शुल्क। कर और शुल्क में अंतर होता है। कर वो है जो आपको देना है, बदले में कुछ मिले ना मिले इसकी कोई गारंटी नहीं है। यानी जहां पर बिना किसी सेवा के आपसे कुछ लिया जाता है वो कर है। लेकिन शुल्क क्या होता है? शुल्क होता है जहां बदले में आपको कुछ मिलेगा ही मिलेगा, ये तय है। फॉर एग्जाम्पल, आप पार्किंग में गाड़ी खड़ी करते हैं तो वो जो आपसे वो पैसे ले रहा है वो टैक्स नहीं ले रहा है, बल्कि वो क्या ले रहा है, आपसे एक शुल्क ले रहा है, क्योंकि वो आपको एक सर्विस दे रहा है। मेरी बात को फिर से ध्यान से सुनना, शुल्क में और कर में अंतर होता है। Article 27 केवल कर से रोक लगा रहा है, ये शुल्क पर रोक नहीं लगा रहा। यानी सरकार शुल्क ले सकती है, हां ले सकती है, लेकिन मैं कहूंगा भाई शुल्क के बदले सरकार कुछ आपको देगी भी तो। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल के द्वारा आप समझते हैं। मान लीजिए एक शहर है और वहां पर एक मंदिर है, और मंदिर के कारण से क्या होता है कि मंदिर के कारण से जब लोग वहां पर आते हैं तो गाड़ियां वगैरह खड़ी हो जाती हैं, जाम लगता है। और इस जाम को रोकने के लिए वहां पर क्या किया, मेनली Police प्रशासन ने एक पार्किंग बनाई, एक जगह पड़ी हुई थी वहां पर एक पार्किंग बनवाई। और पार्किंग बनवाने के बाद में ये बोला कि भाई जितनी भी गाड़ियां हैं वो अब इस पार्किंग में खड़ी होंगी और वो कहीं बाहर खड़ी नहीं होंगी। अब आप सोचिए पार्किंग में वो गाड़ियां खड़ी होंगी और पार्किंग में खड़ी होंगी तो बिल्कुल भाई सफाई के लिए और सब चीज़ों के लिए वहां पर एक लड़का भी रहेगा, बंदा भी रहेगा देखने वाला, तो लोगों से बीस-बीस रुपए भी वसूले जाएंगे। अब कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि भाई हमसे 20 रुपए लिए जा रहे हैं, और ये 20 रुपए लिए क्यों जा रहे हैं? क्योंकि भाई लिए पार्किंग किसकी है? मंदिर की। क्योंकि लोग गाड़ी कौन खड़ी कर रहे हैं यहां पर? गाड़ी वो लोग खड़ी कर रहे हैं जो लोग आपका आ, मंदिर में जा रहे हैं। मुझे लगता है कैमरा शायद बंद हो गया था, चल गया होगा, ठीक है।
तो देखिए शुल्क लिया जा सकता है। तो उस वाले मामले में मैंने आपसे क्या कहा कि भाई वो भले ही मंदिर के लिए Police वाले एक सुविधा प्रदान कर रहे हैं, लेकिन वो शुल्क ले सकते हैं आपसे, और जो शुल्क ली जा रही है उसका उद्देश्य क्या है, बदले में आपको सेवा देना है, क्योंकि आपको एक सेवा भी दी जा रही है। तो सरकार या राज्य शुल्क वसूल कर सकता है, लेकिन उसके बदले में राज्य क्या करेगा, कोई ना कोई अपनी सेवा जो है वो प्रदान करेगा, कोई ना कोई सेवा देगा, ठीक है। लेकिन कर किसी प्रकार का किसी विशेष धर्म के उत्थान के लिए नहीं लगाया जाएगा और ना ही लिया जाएगा। तो जहां तक मुझे लगता है कि Article 27 जो है वो बेहतर रूप से आपका क्लियर हो गया होगा। इसके बाद है नेक्स्ट लास्ट आर्टिकल है धार्मिक स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ Article 28। क्या कहता है, राज्य पोषित शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ध्यान रखना भैया, शिक्षा संस्थान जो होते हैं, शिक्षा संस्थान जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। तीन प्रकार के होते हैं शिक्षा संस्थान। नंबर एक, पहला एक होते हैं सरकारी, पूर्णतः सरकारी। पूर्ण सरकारी का मतलब समझ रहे हो, पूर्ण सरकारी का मतलब है पूर्णतः वित्त पोषित, पूरे का पूरा खर्चा, सैलरी, टीचरों की सैलरी, वो सब कौन देती है, सरकार देती है। दूसरे ऐसे होते हैं जो आपके होते हैं एक तरीके से प्राइवेट हो सकते हैं, प्राइवेट हो, लेकिन प्राइवेट होने के बाद में भी उन्हें सरकार मान्यता देती हो या कुछ हद तक आर्थिक सहायता, वित्तीय सहायता, पूरा वित्त पोषण भी ना करे, थोड़ी बहुत वित्तीय सहायता सहायता देती हो। तो दूसरे प्रकार के ये होते हैं। तीसरे प्रकार के होते हैं ऐसे विद्यालय जो किसी धार्मिक संस्था, धार्मिक संस्था द्वारा स्थापित हो, धार्मिक संस्था द्वारा स्थापित हो। यहां पर तो आ गए आपके जितने सरकारी कॉलेज हैं वो। यहां पर कौन आ जाते हैं, आपके प्राइवेट आ जाते हैं। जितने प्राइवेट हैं वही उनको मान्यता तो गवर्नमेंट ही देती है, मान्यता तो उनको सरकार ही देती है, तो जो भी प्राइवेट स्कूल हैं वो सब इसमें आ जाते हैं। और तीसरे में है जो धार्मिक संस्था द्वारा स्थापित किए गए हों, जैसे गुरुकुल कांगड़ी हो गया, तो गुरुकुल कांगड़ी एक तरीके से धार्मिक संस्था द्वारा स्थापित है, जैसे गुरुकुल हो गया, गुरुकुल, गुरुकुल ऐसे। तो तीन प्रकार के होती हैं धार्मिक संस्थाएं। क्या कहता है Article 28, पहली बात कि जो पूर्ण रूप से सरकारी है वहां पर कोई भी धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी और ना ही उसके लिए बाध्य किया जाएगा, दी ही नहीं जाएगी, कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, किसी धर्म की चीजों को नहीं पढ़ाया जाएगा, कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, ये जो पूर्ण रूप से सरकारी होंगे, सरकारी जो होते हैं ध्यान रखिएगा। लेकिन जो प्राइवेट हैं लेकिन उन्हें मान्यता सरकार देती है या थोड़ी बहुत आर्थिक रूप से सहायता देती है, वहां पर धार्मिक शिक्षा दी तो जा सकती है, अगर देना चाहें तो वहां पर धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, लेकिन बच्चे को बाध्य नहीं किया जाएगा कि वो इस प्रकार की धार्मिक शिक्षा ले।
बाध्य नहीं किया जाएगा, लेकिन उसे बाध्य तभी नहीं किया जाएगा जब वो 18 वर्ष से ज्यादा का है। अगर वो 18 वर्ष से कम का है तब निर्णय लेंगे उसके माता-पिता कि उसे वो धार्मिक शिक्षा लेनी है या उसे वो धार्मिक शिक्षा नहीं लेनी। फॉर एग्जाम्पल प्राइवेट जो होते हैं वहां पर हो सकता है, जैसे विद्या मंदिर वगैरह आपने सुने होंगे, ये एक तरीके से सरकारी नहीं है, ये प्राइवेट ही है, लेकिन ये इस वाली कैटेगरी में आएंगे। इनमें धार्मिक शिक्षा दी जाती है, संस्कृति ज्ञान परीक्षा आ, आ, की क्लास होती थी, नैतिक शिक्षा, मतलब अलग से धार्मिक शिक्षा जो है वो इसमें दी जाती थी। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं कि वहां पर बाध्य नहीं है, कोई व्यक्ति मना करे, अभिभावक मना करे तो फिर उसके लिए वो बाध्यकारी नहीं है। लेकिन होता क्या था, अभिभावक साधारण तौर पर जब स्कूल में पढ़ने के लिए भेजते थे तो वो जितने भी स्कूल के लॉ एंड ऑर्डर थे उनको मानते ही थे, तो ऐसे में कोई विरोध वगैरह नहीं होता था। लेकिन वो अधिकार है कि अगर आप चाहें तो आप उस प्रकार की धार्मिक शिक्षा को लेने के लिए क्या कर सकते हैं, मनाही कर सकते हैं। 18 वर्ष से कम के हैं तो ऐसे में मनाही किसको करनी होगी, अभिभावकों को करनी होगी। तीसरे होते हैं धार्मिक संस्था द्वारा स्थापित हो, तो जैसे गुरुकुल बता दिया, तो देखिए इनमें नहीं रोका गया है क्योंकि ये तो धार्मिक संस्था के द्वारा ही स्थापित किए गए हैं, तब ऐसे में जो है इनमें धार्मिक शिक्षा दी जाएगी, ये बात ध्यान रखिएगा। तो कुल मिलाकर के Article 28 आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए अभी तक जो मैंने आपसे डिस्कस किया है, अभी तक जो मैंने आपसे डिस्कस किए वो Article 25 डिस्कस किया, अंतःकरण की स्वतंत्रता, Article 26 बात करी, धर्म से जुड़े हुए प्रबंध करने की स्वतंत्रता 27, कर संदाय में छूट, और Article 28 कि किसी भी राज्य द्वारा वित्त पोषित शिक्षा संस्थान में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। तो जहां तक मुझे लगता है धर्म की स्वतंत्रता पूरा जो है ये आपका क्लियर हो गया होगा, हमने एक एक करके इस पर बात करी है पूरा। अब अगला है लास्ट लास्ट एक और अधिकार है आपका अल्पसंख्यकों के संरक्षण का अधिकार। अब पहली बात यहां पर एक ये आ जाती है, सबसे पहली बात कि भारत में अल्पसंख्यक कौन है, अल्पसंख्यक कौन है। तो देखिएगा कहीं लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन फिर भी भारत में दो प्रकार के अल्पसंख्यक स्वीकार किए गए हैं, एक धार्मिक आधार पर और एक भाषा के आधार पर। दो ही अल्पसंख्यक भारत में स्वीकार किए गए हैं, धर्म के आधार पर और भाषा। पहली बात है अल्पसंख्यक कौन होते हैं, ऐसे लोग जिनकी संख्या 50% से कम हो। अब 50% से कम मतलब किस आधार पर 50% से कम? ऐसे लोग जो किसी धर्म को मानते हैं और उस धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या 50% से कम है, तब वो अल्पसंख्यक होंगे। ऐसे लोग जो किसी खास भाषा को मानते हैं लेकिन उस भाषा को बोलने वाले लोगों की संख्या, जानने वाले की संख्या 50% से कम है, तो वो लोग माइनॉरिटी में होंगे। केवल दो ही आधारों पर भारत में अल्पसंख्यक लोगों को चिन्हित किया जाता है। भाई अल्पसंख्यक तो कई आधार पे हो सकते हैं, हो नहीं सकते बताओ? गाड़ियों के आधार पे हो सकते हैं, मेरी बात को समझिएगा, कैसे आप कहें गाड़ियों के आधार पर मैं कहूँगा भाई आ, ये देख लो किसी देश में आ, साइकिल वाले लोग ज़्यादा हैं या कार वाले लोग ज़्यादा हैं। अगर साइकिल वाले ज़्यादा हैं, कार वाले कम है, पचास परसेंट से कम है, तो आप कहेंगे भाई जो कार जिनके पास है वो लोग माइनॉरिटी में है, साइकिल वाले लोग मेजॉरिटी में। मतलब आधार कई हो सकते हैं ना। लेकिन भारत में जब हम अल्पसंख्यक की बात करते हैं तो यहां पर अल्पसंख्यक का मतलब है धर्म से, किसी भी धर्म को मानने वाले लोग, अगर वो पचास परसेंट से कम है तब वो माइनॉरिटी में है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मुस्लिम धर्म, ठीक है, पचास परसेंट से कम है, जैन पचास परसेंट से कम है, बौद्ध लोग पचास परसेंट से कम है, ठीक है, ईसाई लोग पचास परसेंट से कम है, सिख लोग पचास परसेंट से कम है, पारसी लोग पचास परसेंट से कम है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये सब है, ये सब माइनॉरिटी में है, ये सब अब अल्पसंख्यक है। हाँ, ये सब अल्पसंख्यक है, ये बात ध्यान रखिएगा, ये सब लोग अल्पसंख्यक हैं। अब इन्हीं अल्पसंख्यकों के लिए कुछ अधिकार दिया हुआ है Article 29 में और Article 30 में। Article 20 सबसे पहले बात करेंगे। Article 29 में दो पार्ट है, Article 29 first, Article 29 second. Article 29 क्या कहता है? Article 29 कहता है, पहली बात तो ध्यान रखना, ये जो अधिकार है ये केवल भारतीय नागरिकों के लिए है, केवल इंडियन सिटीजन्स के लिए है। Article 29 ये कहता है कि भारत में लोगों को लिपि, भाषा और संस्कृति की स्वतंत्रता है। यहां पर मतलब केवल अल्पसंख्यकों से नहीं है, पहली बात यह ध्यान रखिएगा, यहां पर मतलब है सभी से, मतलब जनसंख्या के एक अनुभाग, एक अनुभाग को यह स्वतंत्रता है कि वो अपनी लिपि, भाषा और संस्कृति को संरक्षित करे। यानी केवल मुस्लिम लोग, जैन लोग, बौद्ध लोग, पारसी लोग और ईसाई, सिख, केवल यही नहीं, हिंदू धर्म को भी अधिकार मिला हुआ है। हिंदू धर्म वालों को भी अधिकार है कि वो अपनी लिपि, भाषा और संस्कृति को संरक्षित करने का प्रयास करें। लेकिन सोचिए, जब हिंदू मेजॉरिटी में है, माइनॉरिटी में मुस्लिम है, सिख है, ईसाई हैं, ये लोग हैं, तो सिंपल सी बात है, संरक्षित करने का प्रयास उन लोगों को करना पड़ेगा, हिंदू लोगों को संरक्षित करने का कोई प्रयास नहीं करना पड़ेगा। इसलिए इस आर्टिकल का मतलब किससे निकाला जाता है? केवल अल्पसंख्यकों से निकाला जाता है। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं, यह अधिकार केवल अल्पसंख्यकों के पास नहीं है, यह अधिकार सबके पास है, हर एक भारतीय नागरिक के पास है। हिंदू लोग अगर अपनी लिपि, भाषा, संस्कृति को संरक्षित करना चाहते हैं तो वो करें, कोई समस्या नहीं है, वो कर सकते हैं, वैसा करने के लिए वो प्रयास कर सकते हैं। लेकिन फिर भी जो है, चूंकि मैंने कहा मेजोरिटी में है, तो ऐसी कोई डर वाली बात नहीं है, इसलिए इसका तात्पर्य अल्पसंख्यकों से निकाला जाता है कि भारत में जो अल्पसंख्यक हैं, यानी मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, जैनी हैं, बुद्धिस्ट हैं, पारसी हैं, उन लोगों को अपनी भाषा, अपनी संस्कृति और अपनी लिपि को संरक्षित करने का अधिकार है। Article 29(2 सुनिएगा।
एक बात और, वो क्या कहते हैं कि जो राज्य पोषित, मैंने अभी बात करी थी ना कि कुछ ऐसे होते हैं जो आपके राज्य पोषित हों, जो पूर्ण रूप से सरकारी हैं, तो ऐसे शिक्षा संस्थान जो सरकारी हैं यानी जो राज्य द्वारा पोषित हैं, उनमें किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। एडमिशन में, प्रवेश में भेदभाव नहीं किया जाएगा। और खास तौर करके कोई व्यक्ति किसी धर्म का है, कोई व्यक्ति किसी मूल वंश का है, किस कोई व्यक्ति किस जाति का है या किस भाषा का है। कहीं ना कहीं आप सोचिए कि भारत में अल्पसंख्यक दो ही प्रकार के होते हैं, धर्म और भाषा। दो ही आधारों पर हम भारत में अल्पसंख्यकों को चिन्हित करते हैं। और Article 29 टू में लिख दिया गया कि धर्म, मूलवंश, जाति और भाषा के आधार पर किसी भी शिक्षा संस्थान में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा कि भैया ये उस धर्म का है हम इसे नहीं लेंगे। फिर से कह रहा हूं, सरकारी की बात चल रही है, ये उस धर्म का है हम उसे नहीं लेंगे। किसी भी सरकारी स्कूल में कि उस धर्म का है हम उसे नहीं लेंगे, उसका है नहीं लेंगे, ऐसा नहीं बोला जाएगा। ये उस भाषा का है हम नहीं लेंगे। कहीं ना कहीं Article 29 क्या करता है, ये फिर से अल्पसंख्यकों को संरक्षित करता है, एक तरीके से उन्हें पढ़ने का अधिकार दिलवाता है कि वो किसी भी राज्य के द्वारा पोषित विद्यालय में, शिक्षा संस्थान में चले जाएं, उन्हें वहां पे रोका नहीं जाएगा, धर्म और भाषा के आधार पर नहीं रोका जाएगा कभी भी। तो ये Article 21 और 22 ये याद रखिएगा। और मैं फिर से कह रहा हूं, आप चाहे तो बहुत बेहतर नोट्स बनाते हुए चल सकते हैं। लॉकडाउन तो जब भी समाप्त होगा, उसके बाद जब भी कोचिंगें खुलेंगी या कुछ भी होगा, अगर आप सब चीज़ों को पढ़ते हुए कंटिन्यू चलेंगे तो आप यकीन मानिए आपको दोबारा कभी polity पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसके बाद है Article 30। Article 30 में भी दो है, Article 31, Article 32। अब देखिए Article 29 तो सीधा सीधा कह रहा था कि लिपि, भाषा और संस्कृति को संरक्षित करने का अधिकार, और दूसरी बात कि किसी भी राज्य पोषित शिक्षा संस्थान में धर्म, मूलवंश, जाति और धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा। Article 30 क्या कहता है कि ये जो अल्पसंख्यक हैं, यानी मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, बुद्धिस्ट, ये जितने भी अल्पसंख्यक हैं, ये अल्पसंख्यक लोग अपने लिए अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को संरक्षित करने के लिए अलग से शिक्षा संस्थान स्थापित कर सकते हैं और इन शिक्षा संस्थानों का संचालन भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मदरसा, मुस्लिम लोग क्या करते हैं, अपनी उस भाषा को जो उर्दू है, फारसी है, उसे संरक्षित करने के लिए, उस लिपि को बचाए रखने के लिए मदरसों का संचालन करते हैं। आप देखिए मदरसों का संचालन होता है। तो ये अल्पसंख्यकों को यह भी अधिकार है कि वो अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को संरक्षित करने के लिए शिक्षा संस्थानों की स्थापना कर सकते हैं और इनको संचालित भी कर सकते हैं, यानी इनको संचालित भी ये स्वयं कर सकते हैं, संचालित भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात ये ध्यान रखिएगा कि अगर ऐसा कोई शिक्षा संस्थान स्थापित होता है तो उसमें आरक्षण नहीं होगा। यानी जो आपने पढ़ा होगा कि भाई ओबीसी 27%, ठीक है, एससी 15%, एसटी यानी 7.5%, सवर्ण वर्ग को अलग से 10%, वो आरक्षण इन पे अलाउ नहीं होगा। ये बात और ध्यान रखिएगा।
तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे एग्जाम में मैं प्रैक्टिस लेकर के जल्दी POLITY की आऊंगा, बस इसको molik adhikar कंप्लीट करा करके फिर पिछले जितना मैंने पढ़ाया है मैं उन क्वेश्चनों की आपको प्रैक्टिस कराऊंगा। तो Article 30 क्या कहता है कि अल्पसंख्यक लोग अपनी भाषा, लिपि व संस्कृति को संरक्षित करने के लिए शिक्षा संस्थान स्थापित कर सकते हैं, उनका संचालन कर सकते हैं, बट ऐसे शिक्षा संस्थानों में आरक्षण जो है वो नहीं माना जाएगा। और एक है Article 32, ये क्या कहते हैं, वो ये कहता है कि राज्य अगर आ, किसी भी शिक्षा संस्थान को अनुदान देता है तो वो किसी अल्पसंख्यक शिक्षा संस्थान के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा कि भाई ये उस धर्म का शिक्षा संस्थान है या ये उस अल्पसंख्यक वर्ग का शिक्षा संस्थान है तो इसको नहीं देने पैसे, इसको देने हैं, ऐसा कोई भेदभाव किसी शिक्षा संस्थान के साथ नहीं किया जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो Article 30 है ये बेसिकली शिक्षा संस्थानों से जुड़ा हुआ है, अल्पसंख्यकों के शिक्षा संस्थानों से जुड़ा हुआ। दो है, एक में स्थापित कर सकते हैं और दूसरा राज्य अगर पैसा देता है, वित्त पोषण करता है तो वो कोई भेदभाव ऐसा नहीं करेगा। और Article 29 क्या कहता है, लिपि, भाषा और संस्कृति को संरक्षित करने का प्रयास करता है अल्पसंख्यकों की। तो देखिएगा आज जो क्लास में हमने आपसे डिस्कस किया, मैंने जो आपसे आज जितनी चीज़ें डिस्कस की हैं इंपॉर्टेंट थी, और जहाँ तक मुझे लगता है कि molik adhikar खत्म होने को हैं, बस एक वीडियो और है Article 31 को लेकर के और 32 को लेकर के, उसके बाद 33, 34, 35 तो मैं आपको पढ़ा चुका था। फिलहाल कैसी लगी वीडियो एक बार ज़रूर बताइएगा। और फिर से कह रहा हूँ, अभी यूट्यूब पर मैं बायोलॉजी आपको करा चुका हूँ और एंशिएंट हिस्ट्री में आपको करा चुका हूँ, ज्योग्राफी में वर्ल्ड ज्योग्राफी खास करके एस्ट्रोनॉमी और जियोमॉर्फोलॉजी की वीडियो मैं आपको दे चुका हूँ और POLITY की चल रही है, और कोशिश करेंगे कि आगे भी जो है वो इसी प्रकार से आपको बाकी सब वीडियो दी जाए। और इवनिंग में जो है वो राजपूत सर 10 के दम की क्लास जो है वो आपकी कराई रहे हैं, वो आप पढ़ ही रहे हैं। धीरे धीरे मैं भी और कोशिश करूंगा चीज़ों को लेकर के आने की आपके सामने। धन्यवाद। और फिर से कह रहा हूँ, कसम है तुम लोगों को, अगर क्लास अच्छी लगी हो तो मैसेज में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, धन्यवाद।